तो आज हम लोग पढ़ेंगे maa ka pyar। तो चलिए शुरू करते हैं। कुछ वर्ष पहले की बात है, एक गांव में तेंदुआ बराबर आया करता था। उसके उत्पात से लोग परेशान थे। तेंदुआ रात के समय गांव में आता और प्रायः बछड़ों और कुत्तों को उठा ले जाता। वह उन्हीं पशुओं का शिकार किया करता था जिनके सींग नहीं होते थे। रात के करीब आठ बजे का समय था। एक आदमी ने गाय दुहकर बछड़े को मां का दूध पीने के लिए छोड़ दिया। दुष्ट तेंदुआ आ पहुंचा। वह झट बछड़े को लेकर चलता बना। तभी गाय ने रस्सी तुड़ाकर तेंदुए का पीछा किया। वह आदमी जब थोड़ी देर बाद बछड़े को बांधने आया तो उसने देखा कि गाय और बछड़ा दोनों गायब हैं। उसे शक हो गया कि बछड़े को तेंदुआ उठा ले गया है और गाय भी तेंदुए से डरकर रस्सी तुड़ाकर भाग गई है। उस आदमी ने सहायता के लिए अपने पड़ोसी को पुकारा। दो तीन आदमी टॉर्च और लाठियां लेकर गाय और बछड़े को ढूंढने निकले। ढूंढते ढूंढते लोग जंगल में घुसे। उनकी नजर बछड़े पर पड़ी। उसके निकट गाय पहुंच चुकी थी। गाय तेंदुए को सींगों से मार मार कर दूर हटा रही थी, लेकिन तेंदुआ बछड़े को गाय से छीनने पर लगा था। लोगों ने तेंदुए को मार भगाया और गाय तथा बछड़े को घर वापस लाया। जब तक लोग वहां नहीं पहुंचे थे, गाय तेंदुए का डटकर मुकाबला करती रही थी।
जैसे हमारी माँ हमें प्यार करती है, ठीक उसी प्रकार पशु भी अपने बच्चों को प्यार करते हैं। संकट आने पर पशु भी अपने को संकट में डालकर अपने अपने बच्चों की रक्षा किया करते हैं। maa ka pyar पशु पक्षियों भी अधिक पाया जाता है। तो यहाँ पे कुछ शब्दों के अर्थ दिए गए हैं, जैसे तेंदुआ यानी चीता जैसे जंगली जानवर, ढूंढना यानी खोजना, उत्पात यानी उपद्रव या आफत, परेशान यानी घबराए हुए। तो आपको बताना है तेंदुआ किस तरह उत्पाद करता था। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching video.